हेलो दोस्तों, राम राम। कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज मैंने कढ़ी बनाई है, वो भी बिना मिर्च मसाले के, तो वही मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले बेसन को घोल लेंगे, एक घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। उसके बाद अच्छे से फेंटने के बाद उसकी हम पकौड़ियाँ बनाएंगे। ये देखिए, पकौड़ियाँ अच्छे से बनाने के बाद उनको गोल्डन भूरा होने तक तलेंगे, सेकेंगे। यानी जब तक पकौड़ियों का गोल्डन कलर ना आ जाए तब तक उसको धीमे धीमे आंच में सेकना है। और ये देखिए पकौड़ियों का कितना अच्छा कलर आ चुका है। सारी पकौड़ियाँ बन करके तैयार हो गई हैं। अब हम गैस पर कढ़ाई रख देंगे और कढ़ाई में तेल डाल दिया है। ये देखिए तेल गर्म हो गया, हींग जीरा डाला और दही में बेसन को फेंट कर इसमें कढ़ाई में डाल दिया है। इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी। हल्दी ऐड करने के बाद नमक अभी ऐड नहीं करेंगे, इसको अच्छे से चलाएंगे। जब तक चलाएंगे जब तक कि कढ़ी में उबाल ना आ जाए। और जब कढ़ी अच्छे से उबलने लगेगी उसके बाद ही इसमें हम नमक ऐड करेंगे, क्योंकि अगर पहले नमक डाल दो तो कढ़ी फट जाती है। तो कढ़ी में कभी भी नमक साथ में नहीं डालना चाहिए। जब कढ़ी अच्छे से उबल जाए उसके बाद ही नमक डालते हैं। ये देखिए कढ़ी उबल चुकी है, अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, तीखा या फीका जैसा पसंद हो। और उसके बाद इस कढ़ी को अच्छे से उबाल ले। देखिए कढ़ी अच्छे से उबल चुकी है, आप देख पा रहे हैं। अब इसमें हम पकौड़ी ऐड कर देते हैं। उसके बाद पाँच से दस मिनट के लिए इसको फिर धीमी धीमी आंच पर इसी तरह से पकने देते हैं। और ये देखिए पकौड़ियों को चला देते हैं, जिससे कि पकौड़ियों के अंदर कढ़ी का रस अच्छे से आ जाए। और ये देखिए पकौड़ियाँ हमारी अच्छे से कितनी अच्छी सॉफ्ट सॉफ्ट बनी है, बहुत ही ज़्यादा मुलायम पकौड़ियाँ बनी, आप देख पा रहे होंगे। और ये कढ़ी हमारी बनके तैयार हो गई। गैस ऑफ करते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा बघार लगाते हैं। बघार में देखिए मैंने तेल गरम कर लिया, इसमें हींग जीरा फिर से थोड़ा सा डाल दिया है, थोड़ी सी लाल मिर्च और थोड़ा सा चुटकी भर गरम मसाला और लाल मिर्च। और इसको ये देखिए कढ़ी में बघार लगा दिया है। ऊपर से थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं। और ये देखिए कढ़ी हमारी बिना मिर्च मसाला के कितनी मसालेदार कढ़ी बनी है। इस कढ़ी को तो बच्चे भी बना सकते हैं। आप इस बार ऐसी ही कढ़ी बनाएं और आप रोटी और चावल के साथ इसको खाएं। बहुत अच्छी देखने में भी जितनी लग रही है, खाने में भी उतना ही टेस्ट आता है। तो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे जब भी वीडियो अपलोड करें आप तक सबसे पहले पहुंचे। धन्यवाद।